Good morning students, this is Pooja Saxena, Geography Department, Government College Bundi. हमारे पेपर Geography of India Bharat का भूगोल के अंतर्गत हम पावर रिसोर्सेज शक्ति संसाधन पढ़ रहे हैं, जिसके अंतर्गत हमने अपने कल के वीडियो लेक्चर में कोयले का अध्ययन किया। आज हम दूसरे महत्वपूर्ण पावर रिसोर्स पेट्रोलियम को जानेंगे। देखिए, the word petroleum has been derived from two Latin words, Petra and oleum. Petra means rock and oleum means oil. Thus, petroleum is an oil which is obtained from rocks. Uh, petroleum शब्द की व्युत्पत्ति लैटिन भाषा के दो शब्दों पेट्रा और ओलियम से हुई है। पेट्रा से तात्पर्य है चट्टानें और ओलियम से तात्पर्य है तेल, यानी वह तेल जो चट्टानों से प्राप्त होता है पेट्रोलियम कहलाता है। इसीलिए इसे मिनरल ऑयल, खनिज तेल की भी संज्ञा दी जाती है। इसे पृथ्वी की अवसादी चट्टानों, सेडिमेंट्री रॉक्स से प्राप्त किया जाता है, जो कि निरंतर क्रमशः जमाव के फलस्वरूप निर्मित होती हैं। यदि हम तकनीकी रूप से पेट्रोलियम को जानें तो petroleum is an inflammable liquid that is composed of hydrocarbons which constitute 90 to 95% of petroleum, and the remaining is chiefly organic compounds containing oxygen, nitrogen, sulfur and traces of organometallic compounds. Uh, petroleum जो है वो एक ज्वलनशील द्रव है जिसमें 90 से 95% पेट्रोलियम मिलता है। ये हाइड्रोकार्बन्स का संगठन है और इसमें जैविक यौगिक भी मिलते हैं, जैसे जिसमें ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर और जो कार्ब धात्विक यौगिक हैं उनका भी सम्मिश्रण पाया जाता है। यानी जो क्रूड पेट्रोलियम है वो एक तरह से मिक्सचर ऑफ हाइड्रोकार्बन है, सॉलिड फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में और गैसियस फॉर्म में। तो ये पैराफिन सीरीज़ का कंपाउंड है और कुछ अनुपात में ये बेंजीन ग्रुप से भी संबंधित है। तो पेट्रोलियम जो है वो द्रव रूप में मोटर व्हीकल्स में, ट्रेन्स में, एरोप्लेन्स में दहन ईंधन की तरह कंबशन के लिए यूज़ होता है। लेकिन विभिन्न सह उत्पादों जैसे कि पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज़ हैं, जैसे फर्टिलाइजर्स, कृत्रिम रबड़ निर्माण, कृत्रिम रेशे, दवाइयाँ, वैसलीन, मोम, सोप और जो हमारी कॉस्मेटिक इंडस्ट्री है उसमें भी इसको यूज़ किया जाता है।
कोयले की भांति पेट्रोलियम की भी जो उत्पत्ति है वो वनस्पति जीवावशेषों के सड़ने गलने से, चट्टानों में दब जाने से जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है उसके फलस्वरूप होती है। अत्यधिक तापमान और अत्यधिक दबाव के कारण जब इन पदार्थों में तेल, गैस, कार्बन, गंधक जैसे तत्व उत्पन्न होते हैं तब वो एक मिनरल ऑयल के रूप में कन्वर्ट होता है और सेडिमेंट्री रॉक्स में पाया जाता है। अब भारत में यदि हम बात करें तो भारत में लगभग दस लाख स्क्वायर किलोमीटर के जो मेरीन बेसिन हैं मीजोजोइक और टर्शरी टाइम्स के, जिसकी जो सेडिमेंट्री रॉक्स हैं उनसे पेट्रोलियम की प्राप्ति होती है। यहाँ पे खनिज तेल की प्राप्ति अकस्मात ही हुई जब असम रेलवे ट्रेडिंग कंपनी 1860 में मार्थरोटा क्षेत्र में रेलवे लाइन बिछा रही थी, तब उन्होंने इसको एक्सपीरियंस किया। और वास्तविक खुदाई जो थी वो भी आसाम में 1866 में शुरू हुई, जब माकुम नामक स्थान पर तेल निकाला गया। 1890 में डिगबोई क्षेत्र से तेल प्राप्त किया गया और 1899 में ही, सॉरी, 1899 में असम ऑयल कंपनी गठित की गई। फिर 1915 में 15 में बर्मा ऑयल कंपनी गठित हुई और फिर तेल उत्पादन में प्रगति हुई। उन्नीस सौ तिरपन में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण विभाग द्वारा तेल की खोज का कार्य विशेष रूप से हिमाचल प्रदेश, पंजाब, कच्छ, खंबात की खाड़ी और अंडमान द्वीपों में प्रारंभ किया गया। 1955 में भारत में तेल और प्राकृतिक गैस निदेशालय की स्थापना हुई और 1956 में ओएनजीसी तेल और प्राकृतिक गैस आयोग, oil and natural gas corporation गठित हुआ, जिसने कोस्टल एरियाज़ में, तटीय क्षेत्रों में तेल की खोज शुरू की और जो बॉम्बे हाई की जो हम देखते हैं वो इसी की देन है। तो ऑयल इंडिया लिमिटेड और भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन एचपीसी ने भारत में तेल की खोज और उत्पादन में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो आज हम भारत का जो पेट्रोलियम उत्पादन है उसको एक भिन्न परिदृश्य में देखते हैं, वो कि वो बहुत व्यापक हो चुका है। हम अगर महत्वपूर्ण पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्रों की बात करें तो देखिए हम उसे कैटेगराइज कर देते हैं, अ, जैसे कि ब्रह्मपुत्र घाटी का तेल क्षेत्र, अ, इसको हम नॉर्थ ईस्ट इंडिया के ऑयल फील्ड्स की दृष्टि से देखें तो ये ज़्यादा कहना उचित होगा कि ये मेजर ऑयल फील्ड्स हैं नॉर्थ ईस्ट इंडिया के, और आसाम की जो ब्रह्मपुत्र वैली है और जो नेबरिंग एरियाज़ हैं इंक्लूडिंग अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर, मिजोरम, उसका क्षेत्र इसमें सम्मिलित है। आसाम की हम विशेष रूप से बात करेंगे। Assam is the oldest oil producing state in India.
Uh, the main oil bearing strata extend for a distance of 320 kilometer in upper Assam along the Brahmaputra Valley. Brahmaputra घाटी के में के सहारे 320 किलोमीटर की दूरी डिस्टेंस में फैला हुआ ये ऑयल संधारित संस्तर है और जिसके कई महत्वपूर्ण ऑयल फील्ड्स हैं। कुछ का अगर हम नाम लें तो डिगबोई फील्ड डिगबोई फील्ड जो कि डिब्रूगढ़ डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है पर आसाम में। ओल्डेस्ट फ़ील्ड है, ऑयल फ़ील्ड है भारत का, जैसा आपने पहले भी बात की। यहाँ पे लगभग तेरह स्क्वायर किलोमीटर और लगभग 400 से 2000 मीटर की डेप्थ में जो स्ट्रेटा है वो ऑयल रखता है। And over 800 oil wells have been drilled so far. अभी तक यहाँ पर 800 तेल कुएँ खोदे जा चुके हैं। Digboi used to account for three fourths of the total oil production of India. Bharat का जो तेल उत्पादन है संपूर्ण, उसका तीन चौथाई हिस्सा डिगबोई से ही है। और यहाँ पे डिगबोई में ऑयल रिफाइनरी भी है, तो most oil is sent to oil refinery at Digboi. दूसरे हम क्षेत्र की बात करें तो the Naharkatia field. Naharkatia field, it is located at a distance of 32 kilometers southward of Digboi at the left bank of Burui Dibang River. ये डिगबोई से 32 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में स्थित है नाहरकटिया ऑयल तेल क्षेत्र, जो कि खोजा गया उन्नीस सौ तिरपन चौवन में, और यहाँ 4000 से 5000 मीटर की डेप्थ से खुदाई जारी है और यहाँ पे 60 सक्सेसफुल वेल्स हैं जो काम कर रहे हैं, जिनमें से छप्पन जो हैं वो सक्सेसफुली प्रोड्यूस कर रहे हैं ऑयल को, और चार जो हैं वो नेचुरल गैस प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो यहाँ का जो ऑयल है उसको बारूनी बिहार और नूनमती असम में जहाँ की रिफाइनरीज हैं वहाँ पे थ्रू पाइपलाइंस भेजा जाता है। तीसरा हम बात करें the Moran Hugrijan field, it is located about 40 kilometre south west of Naharkatia. Naharkatia से 40 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में ये स्थित है। उन्नीस सौ तिरपन छप्पन में यहाँ पर ड्रिलिंग स्टार्ट हुई थी और यहाँ पर 20 से ज़्यादा कुएँ हैं।
और इसके अलावा और भी फील्ड्स हैं यहाँ पर, जैसे रुद्र सागर, शिव सागर, गालेकी, बदरापुर, बहरोला, अंगूरी, ये इम्पोर्टेंट क्षेत्र हैं आसाम के। अरुणाचल प्रदेश में भी ऑयल रिजर्व्स हैं और त्रिपुरा में, नागालैंड में भी जो ऑयल बियरिंग रॉक स्ट्रेटा हैं जिनसे पेट्रोलियम की प्राप्ति हेतु प्रयास जारी हैं। ठीक है, तो एक तो जो महत्वपूर्ण क्षेत्र है वो है oil fields in north east India, जिसकी हमने बात की, विशेष रूप से आसाम, जहाँ डिगबोई फील्ड, नाहरकटिया फील्ड और मेरेन हुग्रिजन फील्ड हैं। अब हम दूसरी बात करते हैं onshore oil fields of western India, तट पर स्थित जो फील्ड्स हैं पश्चिम भारत के, पर्टिकुलरली गुजरात। गुजरात का एक महत्वपूर्ण स्थान है। जो ONGC है उसने यहाँ पर 15,360 स्क्वायर किलोमीटर खंबात की खाड़ी के चारों ओर के रॉक स्ट्रेटा पर काम शुरू किया है। और यहाँ पर जो मेन ऑयल बेल्ट है वो सूरत से अमरेली, कच्छ, वडोदरा, भरूच, सूरत, अहमदाबाद, खेड़ा, महसाणा एक्सेट्रा, इन ये जो मेजर प्रोड्यूसिंग डिस्ट्रिक्ट्स हैं गुजरात के पेट्रोलियम प्रोडक्शन में। And Gujarat produced over 60 lakhs lakh tons of crude oil, which uh, accounted for over 18% of the total oil production of India. Bharat के कुल पेट्रोलियम उत्पादन का 18% गुजरात रखता है। यहाँ कई महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं देखिए, जिसमें अकलेश्वर, अंकलेश्वर, अंकलेश्वर जो कि फर्स्ट मेजर ऑयल फाइंड है 1958 में, और जो कि वडोदरा से दक्षिण में स्थित है। और <clears throat> it is such a prolific oil field that Pandit Jawaharlal Nehru called it the fountain of prosperity. Jawaharlal Nehru ने इसे समृद्धि का सोता बोला अंकलेश्वर पेट्रोलियम फील्ड को। uh, इसका जो ऑयल है वो ट्रॉम्बे और कोयली जो ऑयल रिफाइनरीज हैं वहाँ पर जाता है। इसके बाद में खंबात और लुणेज फील्ड, जो ONGC है उसने 1958 में लुणेज नियर अहमदाबाद में इस ऑयल फील्ड को खोजा। एंड यहाँ पे 19 जो है वो गैस प्रोड्यूसिंग क्षेत्र हैं। 62 वेल्स यहाँ पे खो, खोदे गए, ड्रिल हुए और यहाँ का जो एनुअल प्रोडक्शन है वो 15 लाख टन्स है। ठीक है, total reserves are estimated at three crore tons. तीन करोड़ टन यहाँ का अनुमानित है कि यहाँ पर संग्रह मौजूद है। और फिर हम बात करें Ahmedabad Kalol field, it lies about 25 kilometre north west of Ahmedabad and जो खंबात बेसिन का जो क्षेत्र है उसमें Navgaon, Kosamba, Mehsana, Sanand, Khathana etcetera are the important producers. ठीक है, तो ये ऑन शोर जो हमारे पेट्रोलियम फील्ड्स हैं, इसमें हम राजस्थान की भी बात कर लें। राजस्थान तेज़ी से पेट्रोलियम प्रोडक्शन मैप में उभरा है। यहाँ के जो बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे ऑन ऑयल डिस्कवरी जो है उसको देखा गया। यहाँ पर 5000 स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्र में जो है अनुमानित किया गया कि पेट्रोलियम प्रोडक्शन हो सकता है। तो यहाँ पर विभिन्न कंपनीज, मल्टीनेशनल कंपनीज जो हैं सक्रिय हैं पेट्रोलियम ड्रिलिंग के लिए। Saraswati and Rajeshwari with a total 35 million tons of in place oil reserves were made earlier in 2002, and uh, the Saraswati discovery had found 14 million tons of in place oil reserves for which drilling up to 3476 meter was done. ठीक है, इसके बाद हम वेस्टर्न कॉस्ट की बात करें ऑफशोर ऑयल फील्ड्स की, ऑनशोर के बाद ऑफशोर ऑयल फील्ड्स की बात करें तो उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण है, ओएनजीसी ने अपना एक्सटेंसिव सर्वे किया, विस्तृत सर्वेक्षण किया और मुंबई हाई जो है क्षेत्र उसकी खोज की। Mumbai High the greatest success achieved by the ONGC in 1960, sorry 1974, 1974 में। It is located on the continental shelf of the coast of Maharashtra, about uh, 176 kilometre north west of Mumbai. Mumbai से 176 किलोमीटर उत्तर पश्चिम में जो है uh, जो महाद्वीपीय मग्न तट है वहाँ पर ये स्थित है। यहाँ का जो रॉक स्ट्रेटा है वो मियोसीन एज का है और यहाँ पर मुख्य रूप से this area produced 85 lakh tons of oil in 1982 and uh, in 2002 and 3 this area produced uh, 215.73 lakh tons of oil which was about two thirds of total uh, production of India. Bharat के कुल उत्पादन का लगभग दो तिहाई। इसके अलावा दूसरा है मुंबई हाई के बाद बेसिन तेल क्षेत्र, जो कि मुंबई हाई के साउथ में विस्तृत है। और ये भी एक ह्यूज रिजर्व है जो कि 1900 मीटर की गहराई तक आ, इसका दोहन हो चुका है। Production has started and is expected to pick up fast. तीसरा हम लेंगे Aliabet oil field. It is located at Aliabet Island in the Gulf of Khambhat, about 45 kilometres off Bhavnagar. Bhavnagar से 45 किलोमीटर दूर दक्षिण में ये तेल भंडार स्थित है और a sum of rupee 400 crore has already been spent on this field and commercial production is expected to start soon. जल्दी ही इसमें uh, उत्पादन जो है उस दृष्टि से प्राप्त होगा। तो हम आ, हमने तीन फील्ड्स अभी तक डिस्कस किए। एक तो नॉर्थ ईस्ट इंडिया का पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र, जहाँ प्रमुख क्षेत्र है आसाम, जहाँ पे हमने डिगबोई फील्ड, नाहरकटिया फील्ड और मोरेन हुसरिगन फील्ड को देखा। इसके बाद हमने डिस्कस किए ऑन शोर ऑयल फील्ड्स, जिसमें पर्टिकुलरली गुजरात में अंकलेश्वर, खंबात और लुणेज, अहमदाबाद और कलोल फील्ड को हमने देखा और उसके बाद हमने राजस्थान देखा। अब वेस्टर्न कोस्ट, पश्चिमी तट पर जो ऑफशोर ऑयल फील्ड्स हैं, तट से दूर अपतट क्षेत्र हैं, उसमें मुंबई हाई, बेसिन और आलियाबेट क्षेत्र को देखा। अब हम ईस्टर्न कोस्ट की बात करें। देखिए, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी नदियों के जो डेल्टा रीजन हैं वो भी प्रचुर संभावनाएं रखते हैं तेल और गैस उत्पादन की दृष्टि से। The Rawa field in Krishna Godavari offshore basin is expected to produce 1 to 3 million tons of crude oil annually. ठीक है, गोदावरी कृष्णा नदियों के अपतट में रावा क्षेत्र की जो क्षमता है वो प्रतिवर्ष तीन मिलियन टन कच्चा तेल उत्पादन करने की है। इसी तरह जो कावेरी डेल्टा है उसमें भी पेट्रोलियम की खोज की गई है। आ, अकेले जो बायतुक कुआँ है उससे भी प्रतिदिन पचास हज़ार बैरल जो कच्चा तेल है वो प्राप्त किया जा सकता है राजस्थान में। तो राजस्थान में बाड़मेर सांचौर बेसिन का जो क्षेत्र है वो महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र के अंतर्गत रखा जाता है। ईस्ट कोस्ट के बाद जो हम दूसरे प्रोबेबल एरियाज़ की बात करें तो कंट्री के डिफरेंट पार्ट्स में जैसे हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में ज्वालामुखी, नूरपुर, धर्मशाला, बिलासपुर, जो हिमालयन फोरलैंड बेसिन है, जैसे लुधियाना, होशियारपुर इन पंजाब, और तिरुनेलवेली जो कोस्ट है उस पर गल्फ ऑफ मन्नार, और जो पॉइंट कैलमेर और जाफना पेनिनसुला है वहाँ का जो ऑफशोर एरिया है वो, और इसी तरह से deep water area in Bay of Bengal between 12 degree north to 16 degree north latitudes and 84 degree east to 86 degree east longitudes. अच्छा, marine delta region of Mahanadi, Godavari, Krishna and Kaveri regions हमने बात की थी। Then stretch of sea between South Bengal and Baleshwar coast, दक्षिण बंगाल और बालेश्वर तट के बीच का जो स्ट्रेच है, and offshore area of the Andaman and Nicobar Islands जो हैं वो प्रमुख संभाव्य कच्चे तेल उत्पादन की दृष्टि से माने जाते हैं। ठीक है, आंध्र प्रदेश का गोदावरी बेसिन, केरल के तटवर्ती क्षेत्र, हिमाचल प्रदेश के क्षेत्र, बंगाल की खाड़ी में अंडमान निकोबार द्वीप समूह के जो तटीय क्षेत्र हैं उन्हें संभाव्य क्षेत्रों के अंतर्गत गिना जाता है। ठीक है, तो हमने इस लेक्चर में भारत के पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र को देखा, प्राप्ति क्षेत्रों को और संभाव्य क्षेत्रों के विषय में जानकारी प्राप्त की। कल के लेक्चर में हम ऑयल रिफाइनरीज और जो पाइपलाइंस हैं उनके विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। This map courtesy goes to Google. Thank you.